पंका लगा हुआ भी तो लोग वहां पर क्या कर रहे हैं चेर पर सो जा रहे हैं बैठने तक जगा नहीं जा रहे हैं सोचना चाहिए कि किसी को बैठने के लिए जगा नहीं मिला है तो गाइज अब और 500 मिटर इस्टेशन बच्छा हुआ है पढ़ना तो चाहता नहीं एको प का की जगी डिशार है कि खूब करने तो इस बलोग तो ज्यादा लंबा वजारे तो आप देखने पा रहे है और उस लिए फिसे शिटीयर दावन हो जा रहा है तो बने लिएगा इन तक काफी इंट्रेस्टिंग होने वाले वीडियो जो भी लग चैनेटर ने अब क्ली सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कर लिजिएगा और आप हमें इस्टा करने पर फालो कर सकते हैं तो गाइस अभी टाइम हो रहा सुबर के ग्यारा बद्र है और हम लोग को दो बैशन करना की विट्रेन हैं हमारी पांच बज़े तो फिलाल नाथ दो के बस ऐसा ही कपड़ा पहने हुए जो रेडियो में बाद में बार सब्सक्राइब तो इन तक बने काफी इंट्रेस्टिंग होने वाले वीडियो चलते हम वीडियो को स्ट्राइ अधनर वाइस का परम शुग्या दीखा LET देखे अभाना बना तीन दीन से स्कूल नहीं जा रहे है है जैसे स्कूल का टाइम पी ज़ीजा रहा है यह सोझ आई अशलो मेश चलो गांद्ली सा दिली ज要 एक्याम असलिए नहीं जा पारहा है अब माँना देखन निचले चले परिच्छ नहीं देना पड़ेगा और गाइज यह देखी मेरा यह रहा बैग और पुरब पाइकिंग हो गया इसमें बीच अलम कपड़ और इसमें अपना लेप्टाप पी रख लियां कि लेप्टाप नहीं दाएगा तो पाइकिंग तो हो गया बाकी पावर बैंक को करें में निकलना तो उसके बाद जो होगा वीडियो में देखने के लिए मिलेगा पूरे वीडियो देखें काफी इंट्रेस्टिंग होगा वीडियो आज का तो गाइज अभी टाइम हो रहा है एक बद के 40 मिनट और हम फाइनली डेडी हो गया जाने के लिए स्ट्रेशन प पढ़ता है तो पहले ही जाना पड़े और जाने क्बाद आप और वहां पर और भी काम है एक घंटा पहले ही पहुछ रहा है तो चलते हैं फटाक से वहां पर बाकि अभी फिलाल बाइक से जाना है और धूप देखिए कितना ज़्यादा हो रहा है हालत खराब हो जाएगा और पाई को एदर च्छाह में खड़ा कर दियें, यह रहात धूब, समझी नहीं है रख कैसे जाए जाएगा, बागी कार को धोड़ाएगा, झाल, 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 झा झाल एक बस्स टो कि चॉट जाएगों पॉटरत भाई एंग कर प्रादि कि टटिवड़ल— एंग प्राइब के लगूज प्राइब कि एंग। झाल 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 तो चलते हैं वहाँ पर बीच में लखे हैं समान्द पुरा फैर्ड दॉर्द करने लगाए पैंट भी गंदा हो गया है चलेंगे समान को रखेंगा उसके बाद ब्लोगिंगे अराम से करेंगे कुछ खाएंगे पीएंगे वी क्योंकि अब इसे काया है छोड़ने के लिए छो तो गाई जब आगे हम लोग फाइनली गाजी पूर रेलेवे स्टेशन पर रहा रेलेवे स्टेशन चलते हैं पहले समान उतारते हैं फिर आप सो मिलते हैं उदर रोको तो गाई फाइनली पहुँच चुके हैं और टाइम अरा भी तीन बज की 30 मिट और समान अंदर रख द जादा है दिए उतना ज्यादा पसीना हो रहा है अब से भी चला गया है और हम चलते हैं अंदर की तरफ कि गर्मी बर्दास नहीं हो रहा है बाप रहे इतना ज्यादा धूप और यह रहा इस्टेशन का कुछ एंट्रीगेट कि यह देख सकते हैं कितना ज़्यादा भी गर्मी हो रहा इस्टेशन का और पंखा बिलकुल नहीं लगा हुआ है और पंखा लगा हुआ भी तो लोग वहां पर क्या कर रहे हैं चेर पर सो जा रहे हैं बैठने तका जगा नहीं दरें सोचना चाहिए कि किसी को बैठने के ल कि क्या ही बताया यहां पर और देखिए इस्टेशन तब ज्यादा लोग नहीं है फिलाल क्यूंकि ट्रेन में भी टाइम है तीन बच के 37 में ठो रहा है पांच बच की 20 में पर ट्रेन आएगा अपना और यहां पर हम अपना बैठे हुए हैं पंखा पर देखिए लोग है गंटा टाइम अब इस नमर पर आने वाली तो इलहार बस टाइम काट रहे हैं अपर गर्मी में नहीं तो बाहर जाएंगे पुछ खाएंगे पिए में तो गर्मी यह बर्दास्त नहीं हो रहा है और गाइस जो यहां से गाजीपूर से और दिल्ली वाला जो वीडियो होगा सब्सक्राइब काफी लंबा हो जा रहें तो इसलिए छोटा छोटा बॉलाग गुनाएंगे ताकि आप लोगो देखने में काफी इसजी हो तो इस वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करेंगे आप जितना होगा इस्टेशन तक ही करेंगे उसके बाद इस्टेशन से जो गा किएगा उसके बाद इसको डालेगें और यह वीडियो तो इसलिए किया है क्योंकि ज्यादा लंबा हो जाएगा तो इस वीडियो करते हैं फेंट वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जो भी लोग चैनल पर नहीं होगे प्लीज सस्क्राइब कर लीजेगा बाकि आप हम इस्टागरम पर फालो कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच